इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं DLSS 3.5 के बारे में कैसे ये काम करता है और मज़ेदार बात तो ये है कि ये अभी तक के लॉन्च किए गए सारे RTX GPUs में काम करेगा। NVIDIA ने ऑफिशियली ये बात बोली है 2000 सीरीज और 3000 सीरीज में भी ये वर्क करेगा ray reconstruction. आज के वीडियो में इसी बारे में हम लोग बात करने वाले हैं एकदम डिटेल में कि कैसे ये काम करता है। आप यहाँ पे स्लाइड में देख ही सकते होगे, यहाँ पे बहुत सारी इंप्रूवमेंट्स हैं in comparison to traditional ray tracing. अगर आपको जानना है एकदम डिटेल में कि कैसे ये काम करता है, कैसे ये आपके लिए गेम्स में हेल्पफुल रह सकता है, visual क्वालिटी को इंक्रीज कर सकता है, तो आप वीडियो को अंत तक देखें जरूर। अब ray reconstruction का कंसेप्ट जानने से पहले आपको ये जानना पड़ेगा कि ट्रेडिशनल RayTracing कैसे इंप्लीमेंट होती है, कैसे कैलकुलेट होती है, कैसे उसको गेम्स में इंप्लीमेंट किया जाता है। तो सबसे पहले हमारा जो गेम इंजन होता है वो बिना किसी भी लाइट के गेम्स की ज्योमेट्री को डिफाइन करता है, बट उसमें कोई भी इल्यूमिनेशन नहीं होती। तो बाद में हम लोग यहाँ पे सैंपल रेज को भेजते हैं ताकि रेज जाके उन वॉल्स को या जो भी गेम इंजन ने ज्योमेट्री डिफाइन की है गेम के एक पर्टिकुलर सीन में, उससे जाके टकराए और वापस रिफ्लेक्ट बैक होए, ताकि हम लोग को उसका एक visual एनालिसिस करने का सैंपल मिल सके। बट हम लोग कभी भी इनफाइनाइट नंबर ऑफ रेज नहीं भेज सकते हैं, जिसके वजह से लाइट रेज भेजने के बाद जो आउटपुट मिलता है वो बहुत ही नॉइजी होता है, क्योंकि इनफाइनाइट नंबर ऑफ सैंपल्स हम लोग नहीं क्रिएट कर सकते हैं। बहुत जगह पे डेड स्पेस, ब्लैंक, बिल्कुल ब्लैक स्पॉट्स आ जाते हैं। तो इसी को काउंटर करने के लिए डीनॉइजर्स का इस्तेमाल किया जाता है। अब यहाँ पे बहुत सारे डीनॉइजर्स होते हैं, बट बेसिक प्रिंसिपल मैं आपको बता देता हूँ। बेसिकली यहाँ पे दो टाइप के मेन डीनॉइजर्स होते हैं, टेम्पोरल एक्यूमुलेशन वाले जो कि पिछले फ्रेम्स और आगे के फ्रेम्स को मिलाकर एक बेटर इमेज जनरेट करने की कोशिश करते हैं। In simple words, good pixels को ये लोग रखते हैं, रिटेन करते हैं और बैड पिक्सल्स को डिस्कार्ड कर देते हैं और एक नया बेटर लुकिंग इमेज जनरेट करते हैं, जिनको हम लोग कहते हैं accumulated pixel from multiple frames. दूसरा मेथड ये है कि हम लोग बहुत सारे पिक्सल को एनालाइज करते हैं और उन पिक्सल्स को आपस में ब्लेंड करके एक बेटर लुकिंग इमेज बनाते हैं। इस डिनॉइजिंग मेथड को बोलते हैं स्पेशल इंटरपोलेशन। अब क्योंकि ये डीनॉइजर्स हैंड ट्यून होते हैं, इनको मैन्युअली सेट करना पड़ता है, तो इसका जो आउटपुट होता है उतना अच्छा नहीं आता है, उतना रियलिस्टिक नहीं लगता है, जिसके कारण बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं while upscaling and image and denoising and image. उसमें से एक प्रॉब्लम है घोस्टिंग का। जब भी डीनॉइजर प्रीवियस फ्रेम को एनालाइज करके नए फ्रेम को बेटर करने की कोशिश करता है तो वो प्रीवियस फ्रेम्स के बैड पिक्सल्स को भी ले लेता है, जिसके कारण बहुत बार घोस्टिंग की प्रॉब्लम सामने आ जाती है। और क्योंकि हमारे पास लिमिटेड नंबर ऑफ रेज हैं तो डी नॉइज करने के बाद ग्लोबल इल्यूमिनेशन में भी बहुत कमी आती है। अब तीसरी प्रॉब्लम यह है कि जब भी डी नॉइजर डी नॉइज करने की कोशिश करता है किसी भी एक फ्रेम को, तो रिफ्लेक्शन की क्वालिटी उस फ्रेम में लोअर क्वालिटी की हो जाती है, क्योंकि हमारे पास इनफ रेज है ही नहीं उसको ठीक से डिफाइन करने के लिए। अब लगभग आज के सारे ही गेम्स में आप डी नॉइजर का भी इस्तेमाल करते हो और फिर आप अपस्केल भी करते हो इमेज को through DLSS and other technologies. So जो हमारा डी नॉइजर था वो तो पहले ही ब्लेंड कर रहा था इंफॉर्मेशन को और हाई फ्रीक्वेंसी कलर डाटा को ऑलरेडी उसने लॉस कर दिया था। अब उसको आप अपस्केल भी करोगे तो जो फाइनल आउटपुट निकल के आएगा अपस्केल्ड इमेज का वो और भी लोअर क्वालिटी का होगा। तो denoiser plus upscaling leads to very poor bad image quality. और इसी के कारण जब आप RayTracing अप्लाई करके DLSS ऑन करते हो तो रिफ्लेक्शंस की क्वालिटी बहुत ही कम हो जाती है, डिग्रेड हो जाती है। तो यहीं से ray reconstruction का कंसेप्ट सामने आता है इन DLSS 3.5 कि क्यों ना हम कोई ऐसा सिस्टम डेवलप करें जिसमें डी नॉइजिंग एंड अपस्केलिंग एक साथ परफॉर्म हो रहा हो through AI to generate better looking image while ray tracing is performed. उसी को एक्सप्लेन करते हुए सिंपल सा चार्ट NVIDIA ने दिखाया है हम लोगों को कि कैसे AI powered ray reconstruction काम करता है। पहले तो हम लोग ज्योमेट्री बनाएंगे without any lighting effects at 1080p resolution, फिर हम लोग हाई फ्रीक्वेंसी सैंपल्ड रेज को पास करेंगे with motion vectors to see that in limited lighting effects वो फ्रेम कैसा दिखता है। फिर उसके बाद जो मेन कंपोनेंट है हमारा ray reconstruction and super resolution, जो कि दोनों AI पावर्ड हो गए हैं, वो एक साथ काम करते हैं फ्रेम को एनालाइज करने के लिए कि एक्चुअल में फ्रेम बेस्ट पॉसिबल कैसा दिखता है। मेन डिफरेंस यहीं पे आ जाता है क्योंकि यहाँ पे हम लोग AI पावर्ड सॉफ्टवेयर्स की हेल्प ले रहे हैं then compared to the manual denoisers that were implemented in the previous version of ray tracing. And then optical flow accelerators में जाने के बाद फ्रेम जनरेशन की टेक्नोलॉजी काम आती है, जिसमें सीक्वेंशियल फ्रेम्स को जो जीपीयू के तरफ से आ रहे हैं उसमें जनरेटेड फ्रेम को इंसर्ट किया जाता है ताकि आपका फ्रेम रेट्स भी बढ़ जाए और साथ में आपका RayTracing क्वालिटी के जो रिफ्लेक्शन है उनका भी क्वालिटी एकदम टॉप नॉच हो। और फाइनल आउटपुट हम लोगों को 4K में निकल के आता है, हाई क्वालिटी रे ट्रेस्ड इमेज। तो ये बेसिक प्रिंसिपल था of working of ray reconstruction in DLSS 3.5। जो हमारा ray reconstruction प्रोसेस है जो कि पावर्ड बाय AI है, ये डीनॉइजर से ज्यादा स्मार्टर है क्योंकि ये ट्रेंड है more than 5x data than DLSS 3, because उसमें हमें मैनुअल वर्क करनी पड़ती थी and this is powered by AI। And ये ट्रेंड है to recognise different ray tracing effects more effectively than three denoisers and जो हमारी हाई फ्रीक्वेंसी डाटा लॉस्ट होने की प्रॉब्लम आ रही थी उसको भी ये रिटेन कर सकता है। तो ओवरऑल इसके वजह से हम लोगों को बेटर RayTracing, रिफ्लेक्शंस और क्वालिटी मिलते हैं इन द फ्रेम। यहाँ पे आप देख सकते हो कि डीएलएसएस ऑफ रखने पे जो रिफ्लेक्शन था मे बी एक डोर के नीचे ब्लैक ब्लैक वो नहीं आ रहा था। यहाँ पे blending and accumulation of sample rays हो रही थी, बट DLSS 3.5 यहाँ पे पैटर्न्स देख सकता है, रिकॉग्नाइज कर सकता है बिटवीन डिफरेंट पिक्सल्स, जिसके वजह से वो गुड पिक्सल्स को रख सकता है और बैड पिक्सल्स को डिस्कार्ड कर सकता है, ताकि हमें better looking reflection dark areas मिले, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे इमेज में। अब इससे होगा क्या कि जब भी आप कोई गेम खेलोगे उसमें RayTracing इनेबल करके DLSS 3.5 ray reconstruction enable करोगे तो आपको बेटर लुकिंग रिफ्लेक्शंस मिलेंगे। While moving also, for example rain या फिर कोई ग्लॉसी सरफेस होता है उसमें रिफ्लेक्शन आपको बेटर क्वालिटी के देखने को मिल जाएंगे। एंड नेक्स्ट इसका एक बहुत ही अच्छा यूज केस है कि जब आप वीडियो भी एडिट करते हो तो वो प्रीव्यू रेंडर में वो थोड़ा लोअर क्वालिटी का होता है। DLSS 3.5 ऑन करने से जो प्रीव्यू होगा आपका वो भी ज्यादा निखर के बेटर क्वालिटी का आएगा। फॉर एग्जाम्पल आप इस सीन को देख सकते हो, दोनों के बीच में कितना डिफरेंस है। नॉइज में भी बहुत ही ड्रास्टिक डिफरेंस है। DLSS 3.5 में नॉइज बहुत ही कम दिख रही है, वाइल डीएलएसएस ऑफ में बहुत ही ज्यादा नॉइज है एंड डार्कनेस भी ज्यादा है। अब इस चार्ट को आपको ध्यान से देखने की जरूरत है, तभी आपको पता चलेगा कि कौन से जीपीयूज में क्या सपोर्टेड है। यहाँ पे सिर्फ RayTracing वाले जीपीयूज की बात हो रही है जिसमें RT कोर्स आते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो कि DLSS 3.5, 3 एंड 2 सारे RTX GPUs में सपोर्टेड है, वाइल सिर्फ 40 सीरीज में फ्रेम जनरेशन सपोर्टेड है, क्योंकि उसमें hardware level of optical flow accelerators चाहिए होते हैं to generate frames and ray reconstruction सारे RTX GPUs में अवेलेबल रहेगा। तो इसका मतलब हुआ क्या, जो फ्रेम जनरेशन की टेक्नोलॉजी है वो सिर्फ 40 सीरीज में एक्सक्लूसिव है, बाकी जितने भी डीएलएसएस, लो लेटेंसी और ray reconstruction वाले फीचर्स हैं वो आपको सारे रे ट्रेस जीपीयूज में मिल जाएंगे, जो कि है 2000 series, 3000 series and obviously 4000 series तो है ही। तो अगर आपके पास RTX 2060 से लेके RTX 4090 तक का जीपीयू है तो आप इन सब चीजों का मजा उठा सकते हो, एक्सेप्ट फ्रेम जनरेशन जो कि सिर्फ 4000 सीरीज में ही एप्लीकेबल है। अभी भी आपको समझ में नहीं आया तो मैं आपको यहाँ पे आगे एग्जांपल बताता हूं जो NVIDIA ने दिया था। This is a scene from Cyberpunk 2077। अभी डीएलएसएस ऑफ है, RTXOn है। ऑब्वियसली हमें यहाँ पे फ्रेम रेट्स बहुत ही कम मिल रहे हैं क्योंकि डीएलएसएस ऑफ है, RayTracing भी ऑन है, तो बहुत ही इंटेंसिव हो जाता है साइबरपंक। अब पहला फीचर हम लोग यूज करेंगे NVIDIA का, जो कि है DLSS 2।
क्योंकि हमारा गेम अब लोअर रिजोल्यूशन पे रेंडर हो रहा है और अपस्केल हो रहा है टू the native resolution. इतना तो आप जानते ही होंगे कि साइबरपंक में डीएलएसएस क्वालिटी पे सेट करते हैं तो वो नेटिव रिजोल्यूशन से ज्यादा बेटर आउटपुट देता है while increasing the frame rates. But हम लोग यहाँ पे और भी आगे जा सकते हैं इन फ्रेम रेट्स। अगर आपके पास 4000 सीरीज का जीपीयू है तभी आप ये फीचर इनेबल कर सकते हो, जो कि है फ्रेम जनरेशन इन DLSS 3। अब इससे होगा क्या कि सीक्वेंशियल फ्रेम्स के बीच में AI generated optical flow accelerator की तरफ से फ्रेम्स इंसर्ट करे जाएंगे, जिससे कि फ्रेम रेट्स और ज्यादा बढ़ जाते हैं while keeping the ray tracing on. Again यहां तक भी आपको कहानी पता ही होगी। अब इसके बाद जो मेन काम आने वाला है वो ray reconstruction का आने वाला है। अभी तक जो सारी इमेज रेंडर हो रही थी वो डीनॉइजर से डीनॉइज होने के बाद जनरेट हो रही थी, जिसमें रिफ्लेक्शंस उतने अच्छे क्वालिटी के नहीं होते हैं। तो अब हम लोग ray reconstruction को इनेबल करेंगे इन DLSS 3.5। सो now आप देख सकते हो इन द फोर्थ स्लाइड कि कैसे रिफ्लेक्शंस की क्वालिटी एकदम बेटर हो गई है than the previous three slides. For example, जैसे ही लाइटिंग येलो से पिंक हो जाती है उसी के हिसाब से वॉल्स के कलर्स भी पिंक हो जाते हैं, क्योंकि असल जिंदगी में भी ऐसा ही होता है, कहीं से कोई लाइट आ रही है तो पूरे सरफेस पे उसका इफेक्ट रहता है। बाकी तीनों स्लाइड में ऐसा आपको नहीं दिख रहा होगा। अब यहाँ पे कौन से जीपीयूज में क्या सपोर्टेड है एक बार मैं आपको और बता देता हूं। अब डीएलएसएस ऑफ तो सारे RTX, GTX, GT GPU में सपोर्टेड है। DLSS 2 को अगर आपको ऑन करना है तो आपको एटलीस्ट RTX GPU चाहिए होगा 2000 3000 सीरीज का। एंड then अगर आपको फ्रेम जनरेशन FG on करना है तो एटलीस्ट आपके पास 4000 सीरीज का कोई graphics card होना चाहिए, क्योंकि this is a hardware level feature. But अगर आपके पास 4000 सीरीज का जीपीयू नहीं भी है तो आप 2000 और 3000 सीरीज जीपीयूज में भी ray reconstruction RR को ऑन कर सकते हो, because this is a AI feature जो कि सॉफ्टवेयर अपग्रेड से गेम्स और जीपीयू में इंप्लीमेंट हो सकता है थ्रू ड्राइवर सपोर्ट। सो जरूरी नहीं है कि आपको फ्रेम जनरेशन ऑन करना ही है। अगर आपके जीपीयू में फ्रेम जनरेशन नहीं है, अगर आपके पास 2000 3000 सीरीज का जीपीयू है तो आप ray reconstruction को ऑन कर सकते हो व्हेनेवर उस गेम में वो इंप्लीमेंट हो जाए, अपडेट आ जाए, without enabling the frame generation. Frame generation अगर आपको इनेबल करना है तभी आपको 4000 सीरीज के graphics card की जरूरत पड़ेगी। बाकी सारे फीचर्स 2000 सीरीज और 3000 सीरीज में अवेलेबल रहेंगे। तो I hope आप समझ गए होंगे कि ray reconstruction क्यों 2000 सीरीज और 3000 सीरीज में इंप्लीमेंट हो सकता है। अब यहाँ पे आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा होगा when looking at the third and fourth slide कि हम लोगों ने जैसे ही ray reconstruction ऑन किया विद फ्रेम जनरेशन इनेबल्ड तो परफॉर्मेंस में भी हम लोगों को कुछ अपलिफ्टमेंट देखने को मिला। ऐसा क्यों है? ऐसा हमेशा हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है किसी भी गेम में, क्योंकि जब हम लोग ray reconstruction ऑन करते हैं तब जो मल्टीपल डीनॉइजर्स हम लोग काम में ले रहे थे, तो हम लोग वो मल्टीपल डीनॉइजर्स को सिर्फ एक एआई मॉडल सिस्टम से रिप्लेस कर देते हैं, जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है to denoise the entire frame with only one model, जिसके साथ अपस्केलिंग भी साथ में जुड़ा रहता है। इसी के कारण जो प्रोसेस होता है वो और सिंप्लीफाइड हो जाता है, मोर इफिशिएंट हो जाता है और कभी-कभार परफॉर्मेंस में थोड़ा जंप भी देखने को मिलता है। अब एक चीज मैं यहाँ पे आपको बताना भूल गया कि जब आप ray reconstruction ऑन करोगे तो आपको DLSS को भी क्वालिटी भी एटलीस्ट सेट करना पड़ेगा, मतलब DLSS भी ऑन करना पड़ेगा, because this is a hybrid model. जैसा कि मैंने इस चार्ट में दिखाया कि दोनों एक साथ काम कर रहे हैं, अपस्केलिंग भी और ray reconstruction भी, तो दोनों एक साथ ऑन होंगे तभी आप इस फीचर का फायदा उठा पाओगे किसी भी RTX GPU में। अभी AI का बहुत ही ज़्यादा बूम चल रहा है। AI के हेल्प से हम लोग कहाँ से कहाँ पहुंच गए, कहाँ हमें 20-21 FPS मिल रहे थे और कहाँ 100 प्लस FPS मिल रहे हैं। तो इस तरीके से हम लोग AI के मदद से without increasing the power of our GPU, जो कि रॉ हॉर्स पावर होता है, जो बिना DLSS on करने पे जो रॉ पावर मिलती है उसको हम लोग इंक्रीज कर सकते हैं through AI, upscaling, ray reconstruction and frame generation. Right now ray reconstruction is supported in Cyberpunk, Alan Wake 2 and Portal RTX। और फ्यूचर में जैसे DLSS 2, DLSS 3 बहुत सारे गेम्स में इंप्लीमेंट हो गया, वैसे ही DLSS 3.5 का अपडेट भी बहुत सारे गेम्स में जल्दी ही आ जाएगा। यहाँ पे हमारा टॉपिक खत्म हो जाता है। बट अब आप सोच रहे होगे कि NVIDIA ने बहुत ही बड़ा मास्टर स्ट्रोक खेल दिया मोदी जी की तरह। उप्स, सॉरी, मैं पॉलिटिक्स में क्यों घुस रहा हूं।
वाह क्या सीन है।
AMD तो ऑलरेडी पीछे चल रहा है, AMD तो इसका जवाब दे ही नहीं पाएगा। बट AMD ने भी अनाउंस कर दिया है अपना FSR 3.0 इन Gamescom 2023 and उन्होंने अपने दो GPUs भी अनाउंस कर दिए हैं, RX 7800 XT and 7700 XT, जिनके प्राइसेस 499 और 449 डॉलर्स रखे हैं और ये अवेलेबल हो जाएंगे सिक्स सितंबर को। उसके बारे में हम लोग अगले वीडियो में बात करेंगे और FSR 3 के बारे में भी अगले वीडियो में बात करेंगे, जहां पे NVIDIA एक्सक्लूसिविटी के तरफ बढ़ रहा है कि उसके फ्रेम जनरेशन जैसे टेक्नोलॉजी सिर्फ उनके latest and greatest graphics card में ही अवेलेबल रहेंगे, जो कि बहुत ही महंगे हैं और हर बार कोई नॉर्मल कस्टमर अपग्रेड नहीं करता है टू the latest GPUs। वहीं पे AMD FSR 3 के इंप्लीमेंटेशन में बिल्कुल एक्सक्लूसिविटी को खत्म करते हुए उन्होंने कहा कि ये सारे GPUs में सपोर्ट करेगा।
It's still gonna be open. It's gonna work on Radeon 7000 series cards, Radeon 6000 series cards, and even older cards.
जली ना तेरी भी जली ना। <laughs>
एंड एक मजेदार चीज आपको बताऊं कि FSR 3 में NVIDIA की तरह ही फ्रेम जनरेशन जैसी कोई टेक्नोलॉजी होने वाली है, जो कि आपके फ्रेम रेट्स को डबल ट्रिपल कर देगी।
Without any hardware support, just like FSR 2.1 जो कि फ्री में अवेलेबल है in every game for every graphics card. तो उस बारे में भी और बात करेंगे इन द नेक्स्ट वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो आप मेरे वीडियो को, जो भी मैंने बताया आपको समझ में आया तो। बाकी जाते जाते अगर आप गेमिंग में इंटरेस्ट रखते हो तो मेरा एक गेमिंग चैनल भी है, उसको जाके चेकआउट कर सकते हो। अगर वीडियोस पसंद आए तो लाइक कर सकते हो एंड सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो में FSR 3 और AMD के 7000 सीरीज के नए graphic card के बारे में बात करेंगे उस वीडियो में। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सायोनारा।